अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुबुव्वत मिलने का वक्त जितना करीब होता गया उतना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई को ज़्यादा पसंद करने लगे। सबसे अलग होकर अकेले रहने से आपको बड़ा सुकून मिलता था। आप अक्सर खाने पीने का सामान लेकर कई कई दिन तक मक्का से दूर जाकर हिरा नामी पहाड़ के एक गार में बैठ जाते और इब्राहिमी तरीके और अपनी पाकीज़ा फितरत की रहनुमाई से अल्लाह की इबादत और जिक्र में मशगूल रहते थे। अल्लाह की कुदरत में गौर व फ़िक्र करते रहते थे और कौम की बुरी हालत को देखकर बहुत गमज़दा रहते थे। जब तक खाना ख़त्म न होता था आप शहर वापस नहीं आते थे। जब मक्का की वादियों से गुज़रते तो दरख्तों और पत्थरों से सलाम करने की आवाज़ आती। आप दाएं बाएं और पीछे मुड़कर देखते तो दरख्तों और पत्थरों के सिवा कुछ नज़र न आता था। इसी ज़माने में आप को ऐसे ख्वाब नज़र आने लगे कि रात में जो कुछ देखते वही दिन में ज़ाहिर होता था। यही सिलसिला चलता रहा कि नब नबुव्वत की घड़ी आ पहुंची और अल्लाह ताला ने आपको नुबुव्वत अता फरमाई। बेशक।